इस experiment को करने के लिए हमें एक इक्विलेटरल ट्रायंगुलर prism चाहिए। हमें ड्राइंग board चाहिए, पेंसिल और डाइसेक्टिंग नीडल है ये, और ये लाइन वगैरह खींचने के लिए, angle ड्रॉ करने के लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट है। तो इस experiment को करने के लिए हम एक ए फोर साइज शीट लेंगे या कोई भी ब्लैंक शीट ले सकते हैं। इसके बीच में एक लाइन बना दीजिए इस तरीके से, सीधी लाइन बनाइए। और अब इस लाइन के ऊपर हम इस prism को ट्रेस कर लेंगे। prism को ट्रेस करने के लिए पहले एक किसी भी एक साइड में एक एरो बना दीजिए। एरो नीचे की तरफ है, मतलब कि हम उस, उस जिस तरफ एरो हेड है उस, उसको हम नीचे की तरफ रखेंगे और prism को इस तरीके से उस लाइन के ऊपर रख दीजिए और तीनों कॉर्नर्स पे निशान लगा लीजिए। अब इन तीनों निशान को आप मिला दीजिए, तीनों पॉइंट को आप मिला दीजिए तो prism ट्रेस हो जाएगा। prism को रख के लाइन नहीं ड्रॉ कर दीजिए क्योंकि वो लाइन फिर दूर ड्रॉ हो जाती है। इस तरीके से ट्रेस करना ठीक रहता है। फिर जो ऊपर वाली साइड है इस साइड का सेंटर मार्क कर दीजिए, मिड पॉइंट मार्क कर दीजिए, एक पॉइंट डाल दीजिए। अब उस सेंटर पे एक 90 डिग्री की एक लाइन खींच दीजिए, 90 डिग्री के angle में, मतलब परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दीजिए। ये परपेंडिकुलर आप सेट स्क्वायर से भी ड्रॉ कर सकते हैं और या तो आप प्रोटेक्टर से भी ड्रॉ कर सकते हैं। मैं इस तरीके से ड्रॉ कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा जल्दी ड्रॉ हो जाता है, टाइम कम लगता है, या क्योंकि ऐसे ऐसे हमें 9 फिगर और ड्रॉ करने हैं। तो इस तरीके से आपने नॉर्मल ड्रॉ कर दी। अब इस नॉर्मल से हमें नॉर्मल से प्रोटेक्टर का यूज़ करके एक 35 डिग्री का angle बनाना है। ये 35 डिग्री का angle, और ये जो angle वाली लाइन है ये हमारी इंसिडेंट रे हो जाएगी। ये देखिए, ये यानी हमने 35 डिग्री पर इंसिडेंट रे बना दी और ये इंसिडेंट रे नॉर्मल से 35 डिग्री है। कई बच्चे prism से बना देते हैं, ये हमें नॉर्मल से 35 डिग्री। ऐसे ही ऐसे हमको 9 फिगर बनाने हैं, मतलब 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70 और 75। इतने सारे हमने फिगर हमें ड्रॉ कर लेना है। इसके बाद हम अपना practical शुरू करेंगे कि experiment हमें परफॉर्म कैसे करना है। इसके बाद ये एक शीट को लीजिए और board पिन के यूज़ से इसको ड्राइंग board पर फिक्स कर लीजिए इस तरीके से। चारों तरफ board पिन लगा दीजिए। अब हमें क्या करना है, अब हमें दो डाइसेक्टिंग नीडल लेनी है। ये डाइसेक्टिंग नीडल है, ये डाइसेक्टिंग नीडल को हम लगा देंगे इंसिडेंट रे के ऊपर। डाइसेक्टिंग नीडल से फ़ायदा ये रहता है कि ये आराम से लग जाती हैं और जो prism है, prism की वही वाली साइड जो ऊपर की तरफ थी उसी को वैसे ही हम उस ट्रेस किए हुए लाइन पे रख लेंगे। अब हमने prism को prism की जगह रख लिया है। अब हम क्या करेंगे, जिस जहाँ से डॉटेड लाइन बाहर निकल रही थी इंसिडेंट रे वाली, उसी साइड से हम prism के बिल्कुल अंदर देखेंगे, prism के अंदर देखेंगे, बैठ करके prism के अंदर देखेंगे। देखिए अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ क्या देखना है। इस तरीके से हम जब उस वाली साइड के अंदर देखेंगे तो हमें यही दो जो पिन है, ये पिन हमें दिखाई देंगी। जब prism को सीधा करेंगे तो ये देखिए दो दोनों पिन दिखाई दे रही हैं, लेकिन हमें ऐसे angle से देखना है कि ये दोनों पिन prism के अंदर से एक दिखाई दे, मतलब एक लाइन में दिखाई दें। अब उसी लाइन में उन्हीं दोनों prism, उन्हीं दोनों पिन के आगे हम एक तीसरी पिन भी लगा देंगे। अब ये तीनों पिन एक लाइन में हमें दिखाई देनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, इन तीनों पिन के आगे चौथी पिन फिर एक लगा देंगे। अब हमें क्या करना है, ये चारों पिन एक लाइन में कर देनी है, मतलब जब हम देखें तो ये चारों पिन एक ही दिखाई दे। आपको ऊपर से देखने पे कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ये देखिए ये चारों पिन इस तरीके से लगी हैं, लेकिन दिखाई बिल्कुल एक लाइन पे दे रही थी जब हम prism के अंदर से देख रहे थे। अब prism को धीरे से हटा दीजिए और जो दोनों नीडल हमने बाद में लगाई थी उनको निकाल लीजिए और उनके जो मार्क हैं, जो छेद है, उनको मार्क कर लीजिए और उन दोनों पॉइंट्स को हम इंसिडेंट रे, जो डॉटेड इंसिडेंट रे नीचे बनाई थी, ये हमारी इमरजेंट रे। अब ये इमरजेंट रे हो गई, इमरजेंट रे और इंसिडेंट रे, इन दोनों के बीच का जो angle है वो angle हो जाता है angle of deviation. यहाँ हमारा angle of deviation आ रहा है, ये देखिए 54 डिग्री आ रहा है। तो यहाँ हमारा angle of deviation हो गया 54 डिग्री। और इसी तरह हम बाकी सारे फिगर्स के लिए भी angle of deviation निकाल लेंगे।
अब जब हम angle of deviation निकालेंगे तो 40 डिग्री के लिए 47 डिग्री आएगा, 45 के लिए 45, 50 के लिए 44, 55 के लिए 44.5, 60 के लिए 45, 65 के लिए 46, 70 के लिए 40 और 75 डिग्री angle of incidence के लिए 52 डिग्री angle of deviation आएगा। इसके बाद इस तरीके का observation टेबल बना लीजिए। angle of prism आपको पता ही है 60 डिग्री है, और एक कॉलम बना लीजिए angle of incidence का, दूसरा angle of deviation का। तो इस तरीके से observation टेबल बना लीजिए। अब उस observation टेबल की हेल्प से एक graph हम प्लॉट करेंगे जिसमें एक्स एक्सिस पे angle of incidence रहेगा, वाई एक्सिस पे angle of deviation रहेगा। इस तरीके से आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसमें स्केल वगैरह, एक्स एक्सिस का स्केल है एक यूनिट का 5 डिग्री और वाई एक्सिस का स्केल है एक यूनिट का 2 डिग्री। अब जब हम बनाएंगे तो इस तरीके का एक कर्व आएगा। कर्व में सबसे जो लोवेस्ट पॉइंट होगा इसके करस्पॉन्डिंग y की जो वैल्यू होगी वो होगी angle of deviation, minimum deviation. हमारा angle of minimum deviation है 44 डिग्री, ये 44 डिग्री। angle of prism आपको पता ही है, इक्विलेटरल ट्रायंगुलर prism है तो 60 डिग्री हो गया। अब refractive index का फॉर्मूला जो यहाँ लग रहा है, sine A plus D M upon two upon sine A by two. अब जब वैल्यूज हम पुट करेंगे, sine 30 plus 44 upon two upon sine 30 upon 60 upon two, तो ये हो जाएगा sine 52 degree upon sine 30 degree. अब साइन 52 की वैल्यू है 0.788 और अपॉन 0.5, तो, तो prism का refractive index आ गया 1.57।